Hey guys, how you, hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के video में हम बात करेंगे कि कौन से ऐसे सरकारी polytechnic college से हम पॉलिटेक्निक कर लें कि हमारी जॉब पक्की हो जाए, हमारी नौकरी पक्की है। देखो, अगर आप पॉलिटेक्निक करने की सोच रहे हो तो ये video काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और मैं इंडस्ट्री में आप लोगों को मैं बता दूं, पिछले दस सालों से ज़्यादा हो गए मुझे इंडस्ट्री में, तो मैं इंडस्ट्री में आप लोगों के साथ जुड़ा हुआ हूँ। जो फैक्ट है इंडस्ट्री की वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो देखो गाइज, अगर आप पॉलिटेक्निक करने की सोच रहे हो तो करो, मैं चाहता हूँ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप करो, पीछे मत हटो। पॉलिटेक्निक का डिमांड बढ़ा है, ऐसा नहीं कि पॉलिटेक्निक बेकार हो गया। बहुत सारे लोग आपसे कहेंगे पॉलिटेक्निक बेकार हो गया है, लेकिन आप उनकी बातों में मत आइएगा, क्योंकि उनको नहीं पता what is the value of polytechnic, polytechnic कैसे करोगे, पॉलिटेक्निक को कैसे लेके जाओगे, चीज़ें किस तरह से पॉलिटेक्निक में काम करेंगे, ये सारी चीज़ें जानना आपकी जिम्मेदारी है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जब तक आप ये जानोगे नहीं कि भाई पॉलिटेक्निक कहाँ से करना चाहिए, कौन सा गवर्नमेंट कॉलेज है जहाँ से हम कर ले, वहाँ से हमें सरकारी नौकरी भी मिल सकती है, हमें प्राइवेट जॉब में मिल सकता है, हमारा करियर भी अच्छा जा सकता है। तो आज की video में हम उसी टॉपिक पे बात करेंगे। अच्छा, दो चीज़ मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ। पहला कि आप तो पॉलिटेक्निक का एंट्रेंस एग्जाम जब दे रहे हो तो बड़ी सावधानी से दो भैया, अच्छी रैंक लेकर के आओ। अच्छी रैंक पॉलिटेक्निक में लाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप अच्छी रैंक लेकर नहीं आओगे तो करियर आगे नहीं बढ़ेगा और चीज़ें उस लेवल पे आपके लिए नहीं होंगी। तो अच्छी रैंक लेकर के आओगे तभी जा कर के आपका करियर आगे बढ़ेगा और चीज़ें स्मूथ होंगी और चीज़ें बेटर तरीके से आपके लिए काम करेंगी। अब बात करते हैं कि कौन सा ऐसा कॉलेज ले भाई कि जहाँ से जॉब मिल जाए। देखो, गवर्नमेंट कॉलेज में टॉप टेन आपके स्टेट के, आपके एरिया के, आपके स्टेट के जो टॉप टेन कॉलेज की लिस्ट बनाओ, और उस लिस्ट में ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज का नाम आप एड ऑन कर दो, वो लिस्ट प्लेसमेंट वाइज होना चाहिए। आ, ऐसे ऐसे कॉलेज हैं पॉलिटेक्निक के ना टॉप टेन में कि जो बहुत अच्छा प्लेसमेंट देते हैं, मतलब अच्छा नहीं बहुत अच्छा प्लेसमेंट देते हैं, हंड्रेड आउट हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट देते हैं। ऐसे ऐसे कॉलेज भी मैंने देखे हैं। तो आपको उन कॉलेजों में एडमिशन लेना पड़ेगा। सरकारी कॉलेज देखो, सिर्फ सरकारी कॉलेज में एडमिशन लेने से आपकी नौकरी नहीं लग जाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट अब गवर्नमेंट कॉलेज बढ़ गए हैं, सीटें पैंतीस से चालीस हज़ार के करीब में हो गई हैं, गवर्नमेंट कॉलेज बढ़ गए हैं, गवर्नमेंट सीटें बढ़ गई हैं, चीज़ें उस लेवल पे पहुंच गई हैं। तो आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि भाई अगर गवर्नमेंट सीटें बढ़ गई हैं, गवर्नमेंट में बहुत सारी चीज़ें एड ऑन हो गई, तो आप नहीं जानोगे तो आपका करियर आगे कैसे जाएगा, चीज़ें आपके लिए कैसे बेहतर होंगी, तो जानना बहुत ज़रूरी है। जब आप किसी चीज़ को जानोगे, पर्टिकुलर समझोगे, आ, उस पर काम करोगे, तभी जा कर के आपका करियर आगे जाएगा, अदरवाइज आपका करियर आगे नहीं जाएगा और चीज़ें उस लेवल पे काम नहीं करेंगी।
एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, जल्दबाजी में डिसीजन मत लीजिए। जो टॉप टेन कॉलेज है उसमें सबसे बढ़िया कौन सी ब्रांच है, कौन सी ब्रांच सबसे अच्छा परफॉर्म कर रही है, कौन सी ब्रांच से लोग करने के बाद अच्छा प्लेसमेंट हो रहा है, इस ब्रांच से करने के बाद लोगों का करियर अच्छा जा रहा है, वो सारे फैक्टर को माइंडसेट में रखिए। जब आप उन सारे फैक्टर्स को माइंडसेट में रखोगे तो करियर बेटर जाएगा, फिर वहाँ से ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। और अगर आप इन फैक्टर को माइंडसेट में नहीं रखे और फिर उसी तरह करते रहे तो करियर गड़बड़ा सकता है, करियर में प्रॉब्लम आ सकती है, चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो सकती हैं। तो जो पॉइंट मैंने बताया उसको माइंडसेट में रखते हुए धीरे धीरे देखो, स्टेप बाय स्टेप अपने करियर को लेके जाओगे तो अच्छा रहेगा, नहीं स्टेप बाय स्टेप लेकर के जाओ धड़ाम से गिरोगे, करियर बर्बाद हो जाएगा, कहीं न यहाँ के रहोगे ना वहाँ पे रहोगे। video में इतना ही। और जिनको भी करियर काउंसलिंग चाहिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। भाई करियर काउंसलिंग बहुत सारे लोग ले रहे हैं, कहीं हो सकता है आपका करियर भी कुछ इधर से उधर ना हो जाए, तो सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये में काउंसलिंग मिल रही है, ऑफर चल रहे हैं, उसका फ़ायदा उठाइए। video में इतना ही, होगा इस video आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Thank you.